AdabHyderabad.
नमस्कार, AdabHyderabad में आपका एक बार पुनः स्वागत है। और आज की कड़ी में हम आपको जिनसे मिलवाने जा रहे हैं उनके बारे में मैं बताऊं कि वो कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं रचकोंडा क्षेत्र के और साथ ही बहुत सारी प्रतिभाओं के धनी हैं। चहुमुखी बहुत प्रतिभाओं के धनी होने के साथ-साथ वो इतनी सारी चीज़ें एक साथ करते हैं कि उनको बताना यानी सागर को गागर में समाने के समान है। तो उनके लिए मैं ये पंक्तियाँ कहना चाहूँगी। पढ़ो उसे जो झलक रहा है इनमें तेज प्रकाश, पढ़ो उसे जो झलक रहा है इनमें तेज प्रकाश, इनके रोम रोम में अंकित है इनका इतिहास। और इन पंक्तियों के साथ मैं स्वागत करती हूँ commissioner of police Rachakonda Shri Mahesh Muralidhar Bhagwat ji का। आईपीएस ऑफिसर हैं ये और, अ, पुलिस होने के साथ-साथ ये एक बहुत ही कोमल हृदय अपने अंदर रखते हैं। मैं आपका, अ, स्वागत करती हूँ हमारे आज के इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद मैडम।
अ, आप बहुत ही व्यस्त रहते हैं और इतने व्यस्त, अ, अपने स्केड्यूल में से भी आपने समय निकाला और हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में आप आए और हमसे मुखातिब हुए, तो मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ।
धन्यवाद फिर एक बार।
आपके जीवन को मैं देखती हूँ तो अभी जो आप एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ कर रहे हैं पिछले कुछ, अ, सालों से, आप सभी सिविल सर्वेंट्स के जो एस्पिरेंट्स, अ, कैंडिडेट्स हैं उनको आप ट्रेनिंग देते हैं, उनको आप बताते हैं किस तरह से इंटरव्यू फेस करना है, कैसे उसकी तैयारी करनी है। तो कैसे ये कर लेते हैं आप और क्या किस तरह से आप इसको, अ, कर रहे हैं उसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे।
ज़रूर। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि उन्नीस सौ पचानवे में मेरा सिलेक्शन हुआ था इंडियन पुलिस सर्विस में, लेकिन सिलेक्शन के पहले काफ़ी स्ट्रगल मुझे करना पड़ा।
जी।
उस स्ट्रगल के दरमियान काफ़ी लोगों ने मुझे पर्सनल तौर पे हेल्प की, फाइनेंशियल हो या स्टडीज़ के बारे में हो, और उसी को मायना रखते हुए गिविंग बैक टू सोसाइटी ये दिल में रखते हुए और ये जज्बा रखते हुए मैं एक काम कर रहा हूँ और मेरे साथ कुछ और लोग जुड़े हुए हैं। दो हज़ार चौदह तक हम लोग यहाँ पे जो लिमिटेड बच्चे हमारे पास में आते थे उनको डायरेक्ट गाइडेंस करते थे या फिर फ़ोन या मेल द्वारा करते थे।
जी। जी।
बट ये व्हाट्सएप के आने के बाद काफ़ी अच्छी सुविधा हमें उपलब्ध हुई है।
हम्म। हम्म।
तकरीबन अभी आप देखेंगे कि एक ग्रुप में 256 के बच्चों को हम एक कर सकते हैं और अभी मेरे पास अभी सात ग्रुप है।
एक साथ आप। ओह!
तो ये सात ग्रुप में दो ग्रुप केवल इंटरव्यू के लिए है सिविल सर्विसेज के।
अच्छा। जी।
एक ग्रुप जो है वो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का है, एक group central assistant police force जो असिस्टेंट कमांडेंट की exam B S F, C R P F, I T B P, C I S F और एस एस बी, ये पांच सर्विसेज में तो, और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, ये तीनों civil service, Indian forest service and C A P F, ये तीनों सर्विसेज के इंटरव्यू के लिए हम लोग अभी जो एस्पिरेंट्स है, जो प्रीलिम्स मेंस पास करके इंटरव्यू फाइनल स्टेज में आते हैं, पर्सनालिटी टेस्ट जिसे सिविल सर्विसेज में कहा जाता है, उनको हम हेल्प करते रहते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। जी।
और 2015 से आ, मुझे खुशी है कि अभी तक एक हज़ार से भी ज़्यादा बच्चे जो अभी अपने पैर पे खड़े हैं, अच्छा काम कर रहे हैं सोसाइटी में भी, और कुछ लोग उसमें से दोबारा हमारे साथ जुड़े हुए अभी, वो लोग भी चाहते हैं कि उन्होंने जो स्ट्रगल फेस किया वो बाकी लोगों को ना करना पड़े।
वाह। जी। ना करना पड़े।
या
और वो लोग भी आपके साथ मिलकर इस मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं।
यस, बिल्कुल आगे बढ़ा रहे हैं, बिल्कुल।
सर, मैं आपको बहुत-बहुत बधाई देती हूँ कि अब तक आपने एक हज़ार युवाओं को मतलब उनके मुकाम तक पहुँचने में मदद की है और उनको वहाँ पहुँचाया है। तो ये निश्चय ही एक बहुत पुण्य का काम भी है और साथ ही साथ बहुत अच्छा काम है।
नहीं, काफ़ी खुशी मिलती है।
अच्छा, ये, ये चीज़ जो है, जो पढ़ाने का जज्बा है, ये आप में कहाँ से आया?
एक्चुअली जब मैं नाइनटीन नाइन्टी में मेरा सिविल इंजीनियरिंग ग्रेजुएशन हुआ government college of engineering Poona से, और उसके बाद मैं एनजीओ के साथ काम कर रहा था वाटर शेड डेवलपमेंट पूना में।
जी। हम्म।
उस समय काफ़ी सोशल वर्कर एक्टिविस्ट जो है उनके साथ मेरा काम करने का मुझे वही मिला, सौभाग्य मिला।
जी।
जैसे अन्ना हजारे साहब है, मेधा पाटकर जो नर्मदा बचाओ में उस समय कर रहे थे, एक पुणे में ही महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति करके सुपरस्टिशन इरेडिकेशन के बारे में डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर, इन लोगों के साथ भी काम करने का उस समय मुझे सौभाग्य मिला।
जी, जी। हाँ। जी।
उसी समय दिल में कहीं पे था कि सिविल सर्विसेज का करना है, तो सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन स्टार्ट की, साथ में जॉब भी चल रहा था।
हम्म।
तो इसके टच में रहने के लिए पूना में ही उस समय एक स्टडी सर्कल करके डॉक्टर आनंद पाटिल मुंबई के, उन्होंने उसकी स्थापना की थी। और जैसे अपने यहाँ पे तेलंगाना में ग्रुप वन ग्रुप टू है, वैसे महाराष्ट्र में महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन का क्लास वन क्लास टू या सब इंस्पेक्टर, वो एग्ज़ाम के लिए वहाँ पे मैं कुछ क्लासेस वहाँ पे लेता था।
अच्छा। अच्छा।
तो वहाँ इस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के बारे में पढ़ाने की जो शुरुआत है वो पूना में हुई वैसे।
हम्म। अच्छा।
और मेरा सिलेक्शन होने के बाद फिर मैंने अभी जैसे बताया कि लिमिटेड तौर पे मैं रख रहा था, लेकिन 2016 से जब से व्हाट्सएप आया तब से ये काफ़ी अभी ऑल इंडिया लेवल पे अभी हो गया है।
अच्छा, तो मतलब ऑल इंडिया लेवल के लोग छात्र आपको कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू और वो अ, उनके अगर जी।
या बिल्कुल। यस, जो जो मुख्य मेन एग्ज़ाम जो पास होते हैं, जिनकी पर्सनालिटी टेस्ट को जिनको अपीयर होना है, ऐसे स्टूडेंट हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम ज़रूर उनको हेल्प करेंगे।
हम्म। जी। अच्छा।
हाँ।
अ, सर, जब मैं शिक्षा की बात कर रही थी तो ये कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि ये आपके घर से जुड़ी हुई बात है, क्योंकि अ, जब मैं आपके बारे में अ, स्टडी कर रही थी तो मुझे ये अ, पता चला कि आपके घर में ही काफ़ी सारे शिक्षक हैं और ये एक तरह से मैं अगर ये कहूँ तो अतिशयोक्ति नहीं होगी कि शिक्षा आपके खून में है। जी।
आ, सही बात है। एक्चुअली टीचिंग बहुत नोबल प्रोफेशन है।
जी।
मैंने मेरे फादर, मेरे मदर दोनों भी जिला परिषद के प्राइमरी स्कूल के टीचर थे। इवन मेरी बहनें तीनों भी, वो भी यही क्षेत्र में, एजुकेशन सेक्टर में, मेरे इवन जो जीजाजी है वो लोग भी, तो काफ़ी लोग घर में इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ।
इवन मेरा इंजीनियरिंग होने के बाद उस समय जीरो बजट था, गवर्नमेंट जॉब अवेलेबल नहीं थे, तो मेरे फादर ने मुझे सलाह दी थी कि आप डिप्लोमा एजुकेशन कर लो और टीचर बन जाओ करके।
हाँ, हाँ। <laughs> जी।
<laughs> तो तो यानी एक नोबल प्रोफेशन होने से सबको एक अच्छा लगता है।
जी। बिल्कुल।
और अभी मैं मैं जब भी हम लोग हेल्प करते हैं बच्चों को, बच्चे सिलेक्ट हो जाते हैं तो अच्छा लगता है हमें, वो काफ़ी सेटिस्फैक्शन है।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी। वो एक आनंद जो होता है। जी, जी, बिल्कुल। अ, आप अपना काम तो कर ही रहे हैं, साथ साथ ही साथ आप इतना अच्छा एक नोबल अ, काम जो आप कह रहे हैं कि बहुत ही एक जिससे एक जो व्यक्ति है वो अपने मुकाम तक पहुंच पा रहा है, तो वो उससे अच्छी बात और क्या हो सकती है।
यस, बिल्कुल।
सर, जब हम बात करते हैं रचकोंडा की, तो आज यहाँ पर कई राज्यों से लोग आकर बस रहे हैं और काम करने आ रहे हैं, चूँकि IT sector भी है हैदराबाद में, और एक तरह से विस्तार हम देखते हैं कि जो हमारे क्षेत्र का विस्तार होता जा रहा है और रचकोंडा काफ़ी दूर तक फैला हुआ है।
दूर
तो किस तरह से आप ये सभी को जो मैनेज करना होता है उसमें क्या कुछ कठिनाइयाँ आती हैं?
नहीं, काफ़ी सारी कठिनाइयाँ तो है ही। जैसे आपने बताया राचकोंडा जो है ये नया कमिश्नरेट है।
जी।
हाँ, एक जुलाई 2016 को मैंने चार्ज लिया।
हम्म।
आ, ये जो है ये शहर का ईस्टर्न एरिया है।
हम्म।
जैसे अभी आ, हमारा ये उप्पल रामांतापुर एरिया हो, एलबी नगर हो, ये एरिया जो ईस्टर्न है ये तकरीबन पाँच हज़ार इक्यानवे square kilometre, five thousand ninety one square kilometre कंट्री में सबसे बड़ा एरिया वाइज कमिश्नरेट राचकोंडा है और 42 लाख पॉपुलेशन है, 44 पुलिस स्टेशन है हमारे।
जी। अच्छा, ओ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
यहाँ पे रूरल और अर्बन ये मिक्स है, वो एक बड़ा चैलेंज है।
हम्म, हम्म।
जनरली कमिश्नरेट अर्बन एरियाज में लिमिटेड रहता है, बट इस एरिया में जो है वो मिक्स है।
हम्म, हम्म। हम्म।
जैसे मेरे पास में जो भुवनगिरी यादाद्री ये जिला है, कंप्लीट डिस्ट्रिक्ट है, वो रूरल है।
हम्म। हम्म।
बाकी देखा जाए तो एलबी नगर जोन या मलकागिरी जोन ये अर्बन अर्बन है।
जी।
तो दोनों क्षेत्र में अलग अलग समस्याएं हैं।
हाँ।
यहाँ पे माइग्रेंट वर्कर काफ़ी लोग हैं क्योंकि यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया है।
जी।
जैसे अपन यहाँ पे तेलंगाना स्टेट इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन के आइला, उनकी डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ के काफ़ी सारे प्लान्स यहाँ पे है।
जी।
तो बिहार हो, उड़ीसा हो, या काफ़ी अलग अलग राज्यों से यहाँ पे लोग आते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। आते हैं।
यहाँ पे आप देखोगे तो आउटस्कर्ट्स में ब्रिक किन्स है। यहाँ पे उड़ीसा के जो कलाहंडी, नौपाड़ा जो चार ज़िले हैं कि जो वहाँ पे पॉवर्टी और अनेक अलग कारणों के कारण वो हमेशा न्यूज़ में रहते।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
वहाँ से काफ़ी लोग यहाँ पे नवंबर दिसंबर से आके वो लोग मई महीना में फिर वापस चले जाते हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा।
उनके साथ उनके बच्चे भी आते हैं। वो बच्चे का पढ़ाई का बड़ा इशू होता है यहाँ पे, चाइल्ड लेबर का काम वो बच्चे करते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
तो उसके लिए भी हम काफ़ी, मैं बताऊंगा आपको कि काफ़ी सारी चीज़ें हम कर रहे हैं उनके लिए भी।
जी। हम्म, हम्म।
तो खासकर अभी कोरोना पीरियड में ये माइग्रेंट वर्कर का काफ़ी फर्स्ट वेव में इशू, बड़ा इशू रहा था।
हम्म, हम्म।
तकरीबन साठ हज़ार लोगों को उनके गांव भेजने में काफ़ी बड़ी दिक्कतें हमको थी।
हाँ। जी।
बट बाकी जो आ, हमारे स्टेक होल्डर्स है उनके सहयोग के कारण और गवर्नमेंट ने भी काफ़ी टाइम पे कुछ वंदे भारत एक्सप्रेस उस समय स्टार्ट की थी, ट्रेन स्टार्ट की थी माइग्रेंट वर्कर के लिए।
जी। हम्म।
Then कुछ व्हीकल्स का इंतज़ाम हो गया था।
जी। इंतज़ाम किया।
कुछ लोगों ने वाली फिलांथ्रोपिस्ट लोग काफ़ी उस समय हमसे जुड़े गए थे कि जिन्होंने काफ़ी हेल्प किया लोगों को।
हाँ। अच्छा।
इसलिए वो पीरियड से हम बाहर निकल आए।
हम्म, हम्म।
हालांकि वो पीरियड हमारे लिए बहुत ही चैलेंजिंग था क्योंकि मेरे साथ ही काफ़ी सारे लोग पॉजिटिव थे उस समय में।
जी।
वन सेकंड वेव के दरमियान भी काफ़ी लोग हॉस्पिटल में थे।
जी।
बट इस सबको मात करते हुए एक ही है ना, सबके दिल में एक ही था कि लोगों को हेल्प करना है और ये सर्विस, ये जो मैं हमेशा कहता हूँ कि police is a service, Police से फोर्स नहीं है।
हेल्प करना है। जी। ji. हाँ।
तो ये सर्विस करने का एक सुनहरा मौका ये कोरोना के पीरियड में हम लोगों को खासकर मिला था।
जी। जी, जी। और आप लोग तो सिर्फ फ्रंट वर्कर के तौर पर थे, सबसे अ, पहले आपको सा, सारा शासन वगैरह देखना, लोगों को कंट्रोल करना और ऐसे समय में जब अचानक सभी कुछ बंद हो गया, तो उस समय में लोगों की हेल्प भी करना, उनको जो ज़रूरत का सामान है वो सब भी मुहैया कराना, साथ ही साथ आपने देखा कि लोग जो जहाँ से आए हैं वो वहाँ पर सुरक्षित अपने स्थान पर पहुँच जाएं, तो इसमें काफ़ी कुछ मेहनत लगी होगी और काफ़ी काम आप लोगों ने किया होगा, तो इसमें आप भी पॉजिटिव हो गए थे।
या सेकंड वेव में मैं भी पॉजिटिव था और मैं भी हॉस्पिटल में था, लेकिन ठीक है, तो एक वो अलग अनुभव था।
जी। जी। जी।
आ, ये तीनों वेव्स में खासकर हमें हमने और एक चीज़ की थी कि कुछ मानसिक तौर पे भी लोग सफ़र हो रहे थे, जॉब नहीं है कुछ लोगों को, या बाकी सारी घर में घरेलू हिंसा के कुछ की, की शिकायतें आ रही थी।
जी। हम्म। शिकायतें आ रही थी।
तो इस पीरियड में हमने फिर एक साइकोसोशल काउंसलिंग सेंटर भी स्टार्ट किया था हमारे कमिश्नरेट में।
जी, जी। हम्म, हम्म।
चौदह महिला काउंसलर और, और पुरुष भी थे कुछ, वो लोग उसको मैन कर रहे थे सुबह नौ बजे से शाम को नौ बजे तक। और एक टोल फ्री हमने हेल्पलाइन नंबर दिया था, जिससे जरिए काफ़ी लोग वहाँ से हेल्प ले रहे थे और जुड़ रहे थे, उनको काफ़ी सारा हेल्प मिला और उस मुसीबत से बाहर आने की उनकी जो कोशिश थी उसमें हम लोग उनको हेल्प करके बाहर निकालने में कामयाब हुए।
अच्छा। जुड़ रहे थे और अपनी समस्याओं का समाधान। हम्म, हम्म। जी। आपने मदद की। जी। जी, जी। ये बहुत अच्छी एक बात आपने बताई सर कि चूँकि ऐसी स्थिति में जब व्यक्ति घर में रहता है, उसके जॉब वगैरह का उसको बाहर जाने का अवसर नहीं है, काम नहीं है, तो ऐसे में सही में दिमाग जो है वो कई और विकृतियों से अ, अ, ग्रसित हो जाता है।
कई बार डिप्रेशन या फिर सुसाइडल टेंडेंसी, इस तरह का भी कुछ शिकायतें आती थी, बट लकीली हम लोग टाइम पे पहुंच पाए उन लोगों तक।
जी, जी, जी। जी, जी। जी, जी। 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 अच्छा। ओह! कई जानें भी आपने बचाई सर। बहुत-बहुत बधाई आपको कि आपने इतना बढ़िया काम आप लोग कर रहे हैं।
या या वो वो भी है, सही बात। हम्म।
सर मैं शी टीम की बात करती हूँ, she team बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन आगे और क्या आप लोगों के प्लान्स हैं कि और सुरक्षा कैसे प्रदान की जा सकती है महिलाओं को?
देखिए, महिला सुरक्षा जो है, मैं हमेशा कहता हूँ कि केवल एक पुलिस अकेला करके इसमें नहीं होगा।
नहीं होगा, सही।
जो बाकी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें अभी महिला और बाल कल्याण हमारे गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट हो, या अपना सिविल सोसाइटीज़ हो कि जो इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, या फिर समाज, इन सब में एक्चुअली एक सिनर्जी लाके एक ही प्लेटफॉर्म से काम करने की इसमें काफ़ी ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है, आ, कई बार हम लोगों को पुलिस को तो जुरिडिक्शन हमारा इम्पोर्टेंट रहता है, हम जुरिडिक्शन तक ही सीमित रहते हैं कई बार, बट हमारे जुरिडिक्शन के बाहर भी काफ़ी सारे इश्यूज होते हैं जिसके कारण हमें प्रॉब्लम होता है।
हम्म। सीमित रहते हैं, जी। जी।
इसीलिए इन लोगों को जोड़ना बहुत ज़रूरी होता है। आ, अभी आप देखेंगे जैसे मेरे पास में कुछ IT industries भी है, तो उस एरिया में हमने आ, लोगों को जो महिला है उनके लिए सी शटल स्टार्ट की थी कि काफ़ी सारी महिलाएं आप देखोगे तो बस स्टॉप में या फिर रनिंग बसेस में भी उनको दिक्कत होती है या कुछ हैरेसमेंट होता है यूटीजर्स वगैरह का, तो ऐसे सिचुएशन से उनको बाहर निकालने के लिए डेडिकेटेड सी शटल बसेस भी IT industries में हमने स्टार्ट की है।
जी। हम्म। अच्छा। हाँ। उनको चढ़ना, जी, जी, जी। हम्म। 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 हम्म, हम्म।
आप और एक बात अगर देखेंगे तो जो अपना जो सेक्स रेशो है, सेक्स रेशो जिसे हम कहते हैं कि एक हज़ार पुरुष और एक हज़ार पुरुष और महिला कितने, तो महिला अभी अपन भारत में देखेंगे तो नौ सौ तेरह थे अभी, तो ये ये जो संख्या है वो कम होते जा रही है, कम होते जा रही है।
जी। हम्म। जी। हाँ, ये कम होते जा रही है।
और इससे कारण काफ़ी सारे इश्यूज पैदा हो रहे हैं, जैसे ट्रैफिकिंग, मैरिज के लिए ट्रैफिकिंग।
जी, जी। हाँ।
अगर औरत कम है कोई स्टेट में तो उस स्टेट में बाहर के स्टेट से जहाँ पे औरत ज़्यादा है वहाँ से ट्रैफिकिंग होता है।
अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा, ये ये अच्छा, इस तरह के इश्यूज भी हो रहे हैं।
ये भी एक है, यस। तो ये बेसिकली इसमें क्या हो रहा है, तो जो हॉस्पिटल्स है वो हॉस्पिटल्स में सेक्स डिटर्मिनेशन करके वहाँ पे सेक्स सिलेक्टिव अबॉर्शन भी किया जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म। ओह।
और ऐसे कोई सेंटर हमारे एरिया में हमारे सी टीम्स ने वहाँ पे डिकॉय ऑपरेशन करके उन्होंने बंद करवाए और उसमें हम लोग कामयाब रहे।
हाँ, हाँ। अच्छा।
ये काम कहीं और नहीं हुआ है, केवल यहाँ पे राचकोंडा में हुआ है।
नहीं हुआ। हम्म, हम्म।
ये काफ़ी चैलेंजिंग था क्योंकि कई बार प्रेग्नेंट डिकॉय भेजना, इसमें हमारी महिला कांस्टेबल है या हमारे जो कर्मी है उनके फैमिली मेम्बर्स भी कई बार डिकॉय करके वहाँ पे गए और रेड हैंडेड उन्होंने इनको पकड़ लिया।
जी। हाँ। हाँ, हाँ। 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 जी। उन्होंने पकड़ा।
गवर्नमेंट के डॉक्टर्स भी हमारे साथ में थे।
हम्म, हम्म।
जो हमारा P C P N D T act है उसके तहत ये काफ़ी कड़ी सज़ा डॉक्टर लोगों को इसमें होती है। उनका क्लिनिक या उनका जो हॉस्पिटल दो साल तक बंद भी रखा जा सकता है।
अच्छा।
हाँ, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को खासकर इसके बारे में और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को उनको पावर से इसमें।
हम्म, हम्म।
तो ये सेक्स रेशियो बढ़ाने में कुछ हद तक हम लोग हमारे एरिया में अभी सी टीम के जरिए कामयाब हुए।
हम्म।
उसके साथ साथ जो चाइल्ड मैरिजेस है, अभी हमारे एरिया में काफ़ी रूरल एरिया भी है, तो तकरीबन 125 चाइल्ड मैरिजेस हमने अभी तक रोके सी टीम्स के जरिए, दोनों पार्टी को काउंसलिंग करके और फिर उनको बाइंड ओवर करके वो मैरिजेस रोकने में हम लोग कामयाब हुए।
जी। हम्म, हम्म। रोके हैं। ओह। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
चाइल्ड मैरिजेस का मेन डिसएडवांटेज ये है कि अगर लड़कियां जल्दी शादी कर रही है तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट वो बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा है, वो बढ़ जाता है।
यस, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जी, जी, जी।
और दूसरा राइट राइट वायलेशन, जिस उम्र में पढ़ना है उसी उम्र में शादी करने के बाद, शादी के बाद तो एजुकेशन तकरीबन स्टॉप हो जाता है।
यस। हाँ, जी। नहीं के बराबर हो जाता है और कई सारी और ज़िम्मेदारियाँ आ जाती हैं।
तो इसलिए हम लोग बिल्कुल बिल्कुल
जी, तो ये सब देखकर आप लोगों ने 125 लड़कियों की, मैं कहूँगी कि ज़िंदगी आपने बचाई है।
यस, ये सब काम सी टीम सी टीम के लिए किया है और ये काम यानी काफ़ी हद तक और आगे लेके जाना है हमें।
जी, जी, जी। जी।
बीच में हमने हमारे जो IT संस्था या सेंट्रल गवर्नमेंट और बाकी गवर्नमेंट के एजेंसीज है, उन सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाके हमारा राचकोंडा सिक्योरिटी काउंसिल बनाया है।
हम्म। अच्छा। जी।
और उस काउंसिल के विमेन फोरम के ज़रिए हम लोगों ने मार्गदर्शक करके कि विमेन लीडर्स उनको ट्रेन किया हमने।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
Then Sanghamitra करके जो समाज में महिलाओं के प्रति जिनको कुछ काम करने का इरादा है, जो डोमेस्टिक वायलेंस स्टॉप करना चाहते हैं, हैरेसमेंट स्टॉप करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को हमने संघमित्रा नाम के प्रोग्राम के जरिए उनको ट्रेन किया है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और इन लोगों के व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें हम लोग भी हैं, तो कुछ भी शिकायत है वो उसमें एक दर्ज करते हैं और इमीडिएटली हम लोग अटेंड करते हैं।
अच्छा। दर्ज कर सकते हैं।
आजकल सोशल मीडिया तो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है और बहुत सारी महिलाएं पुलिस स्टेशन नहीं आना चाहते, तो हमने व्हाट्सएप कंट्रोल नंबर दिया हुआ है nine four nine zero six one seven triple one, ये राचकोंडा का व्हाट्सएप कंट्रोल नंबर है।
बहुत एक्टिव। जी। हम्म। हम्म। okay.
और इस नंबर पे काफ़ी हमें शिकायतें आती रहती है। जो महिलाएं शिकायतें दर्ज करती है उनका नाम हम सीक्रेट रखते हैं और उनको हेल्प करते हैं पक्का।
जी। हाँ, तो इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारे जो दर्शक हैं वो भी देख रहे हैं और ये नंबर जो आपने बताया है वो भी सेव कर लेंगे और आगे से ध्यान रखेंगे कि अगर कोई समस्या है ख़ास तौर पर महिलाओं को तो वो इस नंबर का प्रयोग कर सकते हैं। अ, सर, जब हम बात करते हैं चाइल्ड लेबर की, जो आपने पहले मेंशन किया था, तो किस तरह का चाइल्ड लेबर हम लोग के यहाँ देखा जा रहा है? जो बाहर से माइग्रेट होकर आते हैं केवल वही हैं या यहाँ के लोकल, अ, लोग भी हैं, और किस तरह से आप लोग उनको काउंसिल करते हैं या उनको ख़त्म करते हैं?
देखिए, हमारे एरिया में इंडस्ट्रीज मैंने बताया था जो ऑर्गेनाइज है और अनऑर्गेनाइज पे है।
जी।
ऑर्गेनाइज जैसे इंडस्ट्रियल एरिया है, बट अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जैसे ब्रिक किन है या खेतीम है, बाकी कुछ लोग मूर्ति बनाने का काम करते हैं या वुड कटिंग का आ, काम करते हैं, सॉ मिल वगैरह का, हजारडस इंडस्ट्री जिसे हम बोलते हैं, या बैंगल मेकिंग का, घर में ही बैंगल मेकिंग, हैदराबाद के बैंगल जो है बहुत पॉपुलर है, बहुत पॉपुलर है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, बहुत पॉपुलर। जी।
तो इसमें काम करने के लिए काफ़ी बार बाहर के राज्य से बच्चे यहाँ आते हैं और उनको लाने वाले भी एजेंट्स होते, उनको वापस लेके जाने वाले भी एजेंट्स होते, और वो माँ बाप को कुछ एक फिक्स अमाउंट देके बच्चों को यहाँ लाके दस घंटा बारह घंटा उनसे काम करवाते हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। काम करवाते हैं।
एक ही रूम में, बहुत छोटे से रूम में ये बच्चे काम करते हैं, दिन रात काम करते हैं।
हाँ, हाँ।
उनको खाने के बारे में उनका पढ़ाई नहीं है।
हाँ।
अभी अपन कानूनन अगर देखेंगे तो दो हज़ार नौ में सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद राइट टू एजुकेशन एक्ट आया।
जी।
चौदह साल तक के जो बच्चे हैं वो कंपलसरी स्कूल में जाना है, फिर वही उम्र में ये बच्चे यहाँ पे काम कर रहे हैं।
हम्म। काम करते हैं।
दो हज़ार सत्रह में भारत सरकार ने ऑपरेशन स्माइल करके ये अभियान शुरू किया।
हम्म। हम्म। जी।
<clears throat> तो जनवरी महीना में ऑपरेशन स्माइल और जुलाई महीना में ऑपरेशन मुस्कान के नाम पे ये ऑपरेशन होते हैं।
जी।
तो इसी के तहत हम लोग जो है ऑर्गेनाइज हो अनऑर्गेनाइज हो, सेक्टर पे स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन पहला इकट्ठा करके हम वहाँ पे रेड करते हैं और जहाँ जहाँ ये चाइल्ड लेबर है उनको रेस्क्यू करते हैं और बाद में स्वयंसेवी संस्था के साथ में गवर्नमेंट के साथ में जुड़ के उनको हम वापस उनके गांव भी भेज रहे।
हम्म। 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 गांव भेजते हैं।
बीच में क्या हुआ था, जनवरी 2017 में जब हमने ऑपरेशन स्माइल के तहत छोटूपल एरिया और भुवनगिरी एरिया में कुछ ब्रिक किन्स पे रेड किया तो दो दिन में तकरीबन 350 बच्चे मिले हमें और ये उड़ीसा के बच्चे थे।
हम्म। 350? हाँ, हाँ।
इनके माँ बाप यहीं पे ब्रिक किन्स में काम कर रहे थे। तो इनके बारे में क्या करना, ये बहुत बड़ा हमारे सामने सवाल था।
हम्म, हम्म। जी।
उड़ीसा से भी उस समय गवर्नमेंट, पुलिस और बाकी नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के भी लोग यहाँ आ गए कि क्या करना।
हम्म, हम्म।
एक सुझाव ये आ गया कि ये बच्चों के लिए कि क्योंकि इनके माँ बाप यहाँ पे है और उनको यहाँ पे हम स्कूल क्यों ना स्टार्ट करें, और स्कूल स्टार्ट करना है तो इनकी मदर टंग उड़िया है, तो उड़िया लैंग्वेज में हैदराबाद में फिर हमने उन बच्चों के लिए स्कूल स्टार्ट किए जो वर्क साइट स्कूल के नाम पे जाने जाते हैं।
हम्म। हाँ। जी। जी।
और ये जो स्कूल है ये जहाँ पे ये ब्रिक किन्स है, ईंट भट्टी, वहीं पे ये स्कूल्स होते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
उड़ीसा से एड एट, एड एट एक्शन नाम के एक एनजीओ है, उन्होंने टीचर्स वहाँ से लाए हैं।
अच्छा।
और जो हमारे collector, district collector Yadadri Bhuvanagiri, district collector Rangareddy, इन्होंने मिड डे मील स्कीम जो है ये स्कूल को एक्सटेंड की है।
हाँ।
ये जो ब्रिक किन के जो ओनर्स है उन्होंने बच्चों के लिए ट्रांसपोर्ट, यूनिफॉर्म वो सब इंतजाम किया है।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
ये बच्चे जब मई महीना में अपने पेरेंट्स के साथ में गांव वापस जाते हैं उड़ीसा, तो वहाँ यहाँ से एक उनको सर्टिफिकेट मिलता है, तो अपना एजुकेशन उड़ीसा में भी वो लोग कंटिन्यू करते हैं, कंटिन्यू करते हैं।
हम्म। अच्छा। कंटिन्यू कर सकते हैं।
और ये जो हमने अभी तक 3000 बच्चों को कि जो चाइल्ड लेबर का काम ब्रिक किन में कर रहे थे उनको इसमें ये किया है, ट्रेन किया।
ये तो जी, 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 जी।
इस साल हमने इवन महाराष्ट्र से जो लेबर आ रहे हैं ब्रिक किन में, उनके बच्चों के लिए भी मराठी मीडियम स्कूल्स भी स्टार्ट किए हैं।
स्टार्ट किए हैं।
या तो काफ़ी अच्छा ये है प्रोग्राम कि अल्टरनेट सॉल्यूशन अभी हमें मिला है।
अच्छा। बिल्कुल सर, और आपने एक तरह से मैं कहूँगी कि भारत का जो भविष्य है वो हमारे बच्चे हैं, हमारा आने वाला कल जो है वो हमारे बच्चे हैं।
या बिल्कुल बिल्कुल।
आप उनको सुरक्षित कर रहे हैं, उनको आप एजुकेट कर रहे हैं, तो कल का जो हमारा भविष्य है, जो भारत का भविष्य है, वो बहुत ही स्वर्णिम रहेगा।
या
सर, इस काम के लिए मैं आपको पुनः एक बार फिर बहुत बधाई देती हूँ।
धन्यवाद मैम।
अ, सर, ये सब देखने के बाद मेरे मन में ये विचार आ रहा है कि आपने, अ, ये जो सर्विस ज्वाइन की, इसके पीछे आपकी क्या प्रेरणा थी? कोई, अ, प्रेरणा थी? कैसे आपको लगा कि नहीं मुझे पुलिस में जाना है और इस तरह का काम करना है? क्या प्रेरणा थी?
नहीं, अच्छा सवाल है आपका। एक्चुअली मैं जब स्वयंसेवी संस्था के साथ में पुणे में काम कर रहा था तो दिल में कुछ तो था कि सिविल सर्विसेज करना है, और मैंने शुरुआत भी की थी।
जी। हम्म।
लेकिन एक मौका ऐसा आया कि उस दिन मैंने डिसाइड कर दिया कि रिज़ाइन करके फुल टाइम सिविल सर्विसेज का मैं प्रिपरेशन करूँ, क्योंकि मुझे पूरी तरह से पता चला था कि सबसे बड़ी जो एजेंसी है वो गवर्नमेंट है।
हम्म। प्रिपरेशन करूँगी। जी।
सो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो गवर्नमेंट के पास है और वहाँ पे अगर आप जाके काम करोगे तो काफ़ी हद तक आप लोगों तक पहुँच सकते हो, उनके जो प्रॉब्लम्स है वो डायरेक्टली आप सॉल्व कर सकते हो।
बिल्कुल। हम्म। हाँ। अच्छा।
तो शुरू में तो मेरे दिमाग में इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ही थी, डेवलपमेंटल काइंड ऑफ वर्क करने के लिए, बट मेरा सिलेक्शन पुलिस में हुआ।
जी। जी।
तो पुलिसिंग में भी काफ़ी सारी मुझे आ, मौके मिले, नक्सलाइट एरिया में हो या फिर कम्युनल सेंसिटिव एरिया में हो, इंसर्जेंसी एरिया में हो, मणिपुर में मैं दो साल था।
हाँ। जी। अच्छा।
तो काफ़ी सारे एरियाज़ में काम करने के लिए लोगों के लिए मुझे आ, ये मिला, मौका मिला और उसका हमने हमेशा लोगों के लिए काम करने की कोशिश की है।
जी, जी, जी। तो वो तो सर आपका इतिहास जो मैं देख रही हूँ वो बताता है कि आप आ, मतलब जो गलत काम करते हैं उनके लिए आप एक टेरर के समान हैं। वो आपका नाम ही सुनते हुए सुन के डरते हैं, लेकिन आप हृदय से इतने अच्छे हैं कि आप जो भी समाज में जिन लोगों को मदद चाहिए आप उनके लिए भी तैयार हैं, या जो मेन स्ट्रीम में आना चाहते हैं उनको भी आप आ, पूरी हेल्प करने के लिए आप तैयार हैं।
मैं हमेशा एक्चुअली दूसरी बाजू देखता हूँ कि कोई भी प्रॉब्लम हो और उसके रूट तक जाने की कोशिश हमारी रहती है कि दोबारा उसको मलम मरहम पट्टी करके फ़ायदा नहीं है, उसको पूरी तरीके से इस इश्यू को कैसे ख़त्म करें उसके लिए हमारी कोशिश रहती है।
जी। हम्म। जी। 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 हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे अभी ट्रैफिकिंग के बारे में भी आप पूछ रहे थे, हमेशा अल्टरनेटिव जो मैंने 2005-6 में यहाँ पे यादगिरी गुट्टा में वहाँ पे रेड लाइट एरियाज़ पे हमने रेड की थी और वो एरिया में जो महिलाएं वेश्यावृत्ति में थी उनके लिए प्रोजेक्ट आसरा करके वो प्रोजेक्ट हमने शुरू किया था कि जिसके तहत इनके बच्चों के लिए हमने स्कूल शुरू किए।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। अच्छा।
देन उनके लिए हमने गवर्नमेंट की मदद से सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए, उनको ट्रेनिंग दिया, उनको जॉब दिया था, उनके जो माइक्रो प्रोडक्ट्स बन रहे थे वो तैयार कर रही थी महिलाएं, उसको बेचने का भी हमने इंतजाम किया था और नौ नाइन्टी परसेंट तक हमने वो कंट्रोल किया था।
हम्म, हम्म। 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 जी। मार्केट भी दिया उनको। जी। वाह।
साथ साथ जो लोग ट्रैफिकर्स जो इनको ये धंधा में ला रहे थे उनके खिलाफ हमने कदम कड़े कड़े कदम उठाए थे।
हम्म, हम्म। कड़े। जी, जी।
तो ये जो हमारी स्ट्रैटेजी हमेशा टू प्रोन स्ट्रैटेजी है कि एक साइड आप डेवलपमेंट करो, लोगों को हेल्प करो, और दूसरे साइड जो कानूनन जो स्ट्रिक्टली लॉ एनफोर्समेंट करो।
हाँ। हाँ, गलत।
ये नक्सल एरिया में भी वही किया हमने, या फिर ये जो अभी ट्रैफिकिंग का बताया उस एरिया में भी हमने वही किया है।
जी, जी, जी। जी। जी, जी। जी। तो आप सॉल्यूशन मतलब पूरी तरह से देखते हैं, ये नहीं कि आपने कोई चीज़ बंद कर दिया और वो चीज़ कड़ाई से बंद हो गई, लेकिन उसके बाद उन पर जो इम्पैक्ट पड़ रहे हैं आप उसका भी सॉल्यूशन पहले से ढूंढ कर उनको प्रॉपर एडजस्ट करके तब आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं।
यस,
सर, साइबर क्राइम्स की मैं बात करूंगी। साइबर क्राइम्स दिनों दिन बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, आए दिन मार्केट में नया कुछ ना कुछ फ्रॉड आ रहा है, तो किस तरह से आप लोग इसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और क्या कुछ कदम आप लोग उठाने वाले हैं?
बहुत अच्छा सवाल है आपका। Actually future crime is cyber crime.
जी।
बहुत ही ज़्यादा आजकल केसेस दर्ज हो रहे हैं।
हम्म।
पिछले साल के हमारा क्राइम देखेंगे 2020 का और 2021 का क्राइम देखेंगे, 2021 में साइबर क्राइम तीन गुना बढ़ गया है।
हम्म, हम्म। बताइए।
हाँ, तो अभी आजकल हमने हर एक पुलिस स्टेशन में साइबर क्राइम की कंप्लेंट लेना शुरू किया है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इससे पहले केवल साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन में ही एफआईआर दर्ज होता था, आजकल हर एक पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज होता है।
जी।
आजकल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मदद से national cyber crime reporting portal, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पहल गवर्नमेंट की है, जिसके अंडर उन्होंने एक तो वेबसाइट है उनका W W W dot cyber crime dot G O V dot I N, ये वेबसाइट है, और एक चार डिजिट हेल्पलाइन है उनकी वन नाइन थ्री ज़ीरो।
हम्म, हम्म। hmm. okay. हम्म, हम्म। अच्छा।
सो कहीं भी आपको फाइनेंशियल फ्रॉड हो जाए या साइबर क्राइम है तो इमीडिएटली आप वन नाइन थ्री ज़ीरो डायल करके आपकी जो शिकायत है वहाँ पे दर्ज करो, बाद में आप पुलिस स्टेशन आके हमें इतला दे सकते हैं।
हम्म, हम्म। दर्ज करा सकते हैं।
और जो अकाउंट से आपका बैंक का अकाउंट रजिस्टर्ड है, जो मोबाइल नंबर से, वो नंबर आप वहाँ पे फिट करना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। जी।
आपका बैंक अकाउंट भी डिटेल देना वहाँ पे ज़रूरी है।
ज़रूरी है।
तो जो पैसा, जो फाइनेंशियल फ्रॉड आपके साथ हुआ है, वो पैसा रोकने में हम लोग कामयाब होंगे।
हम्म। अच्छा।
तो काफ़ी हद से अभी काफ़ी हद तक लोगों को इससे मदद हो रही है, पैसा उनको वापस मिल रहा है।
जी। जी।
आजकल क्या है कि हम देख रहे हैं कि कुछ हमारे देश में कुछ कुछ एरिया में, जैसे झारखंड में जमतारा करके एरिया है, और कोई नए नए एरियाज अभी खुल रहे हैं कि जहाँ पे दस दसवीं बारहवीं पास छात्र भी इस अभी साइबर क्राइम में लगे हैं।
हम्म। हाँ, हाँ। जी, जी, जी। काफ़ी सारे कॉल्स आते हैं। जी। हम्म। मैं जी, जी।
वो, वो आपको जो है हेल्पलाइन जैसे कॉल करेंगे कि मैं बैंक मैनेजर बोल रहा हूँ और आ, आपका बैंक बैलेंस बढ़ाना है, क्रेडिट कार्ड का ये करना है, आपको एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, आप बता दो मुझे करके वगैरह, एंड आपका अकाउंट से बिल्कुल खाली हो जाएगा अकाउंट बातें करते करते।
हाँ। जी। जी, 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 जी। हाँ। जी। जी, जी, जी।
या मैट्रिमोनियल फ्रॉड्स काफ़ी हो रहे हैं कि कोई लोग जो है फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे अपना प्रोफाइल, अच्छा प्रोफाइल बना के फिर लड़कियों को वो फ्रेंड, पहले तो फ्रेंड्स बन जाते हैं, बाद में फिर मैं बाहर हूँ, अभी सिंगापुर में हूँ या अमेरिका में हूँ, ऑस्ट्रेलिया में हूँ, मैं आ रहा हूँ इंडिया वापस करके, एंड आपके पेरेंट्स को मिलूँगा वगैरह।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हाँ, हाँ।
बट फिर सडनली एक दिन वो लड़की को फ़ोन आएगा कि मैं एयरपोर्ट से बोल रहा हूँ, दिल्ली या मुंबई कस्टम से बोल रहा हूँ, और आपके फियांसी अभी हमारे साथ है, उन्होंने काफ़ी सारा सामान लाया है जिसको इंडियन रुपीज़ में ड्यूटी पे करना है, तो ये बैंक अकाउंट नंबर है, आप उसमें पैसा पे करो करके, तो, तो पैसा फिर थोड़े थोड़े आता है ये पूरा इस तरह से।
हाँ, हाँ। ओह! बाप रे! मतलब किस तरह का अ, जी, जी, जी।
और काफ़ी सारी महिलाएं उसमें यानी चीट चीट हो जा रही है, फंस जा रही है, और उनको फिर फिर बाद में जब एक पंद्रह लाख बीस लाख तक अमाउंट जब पे करने के बाद फिर पुलिस के पास वो लोग आ रहे हैं।
न फँस जाते हैं। जी, जी, जी। अच्छा।
इसके बारे में भी अभी हम लोग काफ़ी शॉर्ट फिल्म्स बनाए हैं, मूवी हॉल में वगैरह डेढ़ मिनट दो मिनट के फिल्म्स हमारे इसके बारे में हम लोग ये कर रहे हैं।
हम्म, हम्म।
लोगों में इसके बारे में जागृति होना चाहिए करके हम काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, बट ये सेम मोडस ऑपरेंडी से ये साइबर क्रिमिनल जो है लोगों को फंसा रहे हैं, तो उसके बारे में अवेयरनेस आना चाहिए।
जी। जी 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 जी। जी जी जी। जी।
खासकर स्कूल्स कॉलेजेस में भी बच्चों को शुरू से साइबर क्राइम के बारे में और जानकारी देना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। बताना चाहिए। जी।
हाल ही में हमने हमारे राचकोंडा कमिश्नरेट में एक साइबर योद्धा नाम का एक प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया था, जिसके तहत हमने गवर्नमेंट नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के सौ से ज़्यादा यूथ को हमने एम्पावर किया है, उनको ट्रेनिंग दिया है कि वो समाज में जाके और लोगों को एजुकेट करें।
अच्छा। हाँ। अच्छा। एजुकेट करें कि किस तरह से साइबर क्राइम हो रहे हैं और उसको किस तरह से आप लोग को उसमें फंसना नहीं है।
यस, रोक रोक सके। या
आ, सर, कोई एक वाकया जो बहुत ही यादगार रहा हो साइबर क्राइम को लेकर, जो आप हमसे साझा करना चाहें, कोई ऐसा केस आया हो आपके पास?
बहुत सारे हैं। एक हाल ही में एक केस आया था, एक एक लड़की वो IT में काम कर रही थी, उसने इंग्लिश पेपर में एक एडवर्टाइज देखी कि एक जर्मनी में कंपनी है और उसमें फ्रंट डेस्क के लिए एक मैनेजर चाहिए, साथ में एक ड्राइवर और एक कुक की ज़रूरत है करके।
हम्म। हाँ। अच्छा।
तो उसने वो नंबर पे डायल किया, फिर वेबसाइट पे जाके किया, तो वो लोगों ने बताया कि यस आपका आपका जो आप बिल्कुल सूटेबल हो, लेकिन आपको इंटरव्यू के लिए दिल्ली आना होगा और फिर जर्मनी का वीज़ा वगैरह के लिए आपको बैंक में बैलेंस चाहिए, हाँ आप साथ में आपका पासपोर्ट वगैरह भी लेके आइए करके।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। ओके। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो उस लड़की ने काफ़ी पंद्रह बीस लाख अपने अकाउंट में यहाँ पे जमा कर दिए।
हाँ।
फिर अपने मदर को लेके वो फ्लाइट से दिल्ली चली गई।
अच्छा।
वहाँ दिल्ली में उतरने के बाद वहाँ पे वो लोग मिले, वो बोले कि we we have to go to Jhansi जाना है हमें, बोले वहाँ पे इंटरव्यूज़ हो रहे हैं तो ट्रेन से जाना पड़ेगा।
ओह।
तो निजामुद्दीन वहाँ रेलवे स्टेशन लेके गए।
अच्छा।
वहाँ पे रेलवे स्टेशन के पास में एक रेस्टोरेंट में वहाँ पे खाना खाते समय वो लोगों ने कुछ शायद नशीली कुछ मिक्स किया था दवाई ड्रिंक में।
हम्म। दवाई। हाँ हाँ। जी।
तो वो लोग मदर और वो लड़की दोनों भी देवर मैंने उनको काफ़ी नींद आ रही थी एक्चुअली उसके कारण।
हाँ हाँ।
वो वैसे ही वो लोग ट्रेन में चढ़ के झांसी पहुंच गए। झांसी पहुंचने के बाद फिर वहाँ पे एक लॉज में उनको वहाँ पे रुकाया गया और वो लोग जो थे वो नशीली पदार्थ के इन्फ्लुएंस में थे।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
वैसे उस लड़की को ये लोग वहाँ पे एटीएम लेके जाते थे और उसका कार्ड से पैसा निकालते थे, निकाल लेते।
निकाल लेते थे।
या कहीं उन्होंने इवन तनिष्क का शोरूम भी गए, वहाँ पे कुछ गोल्ड भी डायमंड वगैरह भी खरीदा उन्होंने वहाँ पे झांसी में।
ओहो।
और तीन दिनों बाद फिर ये लड़की को लगा कुछ तो अजीब हो रहा है करके, तो उसने उसके सिस्टर को कहा कि मेरे बैंक अकाउंट में कितना पैसा है देखो।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो सिस्टर ने कहा तीन हज़ार रुपये, तो तकरीबन बीस लाख रुपए उनका।
ओह, बीस लाख रुपए और तीन हजार।
हाँ, तो फिर उन लोगों ने वहाँ पे शिकायत की, तब तक ये लोग भाग चुके थे वहाँ पे।
हम्म।
फिर वो लोग उनको वहाँ के पुलिस ने यहाँ भेजा।
हम्म हम्म।
हमारे पास आने के बाद हमने यहाँ पे कंप्लेंट दर्ज करवा के फिर वो जो शख्स था जिसने इनको फंसाया था उसको हमने हिमाचल प्रदेश पुलिस के मदद से उसको पकड़ा। हिमाचल या वो वो बंदा जो था उसने पंजाब पंजाब का था वो, काफ़ी सारे स्टेट्स में ऐसे लड़कियों को इस तरह से उसने फंसाया था और काफ़ी पैसा उनसे ये किया था।
हिमाचल प्रदेश में, बताइए। हम्म। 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 इस तरह के। ओह। हाँ, हाँ।
तो ये इनके जो 20 लाख रुपए थे वो वापस देने में हम लोग कामयाब हुए।
जी।
हाँ हाँ, वो पैसा पैसा वापस मिल गया उनको, या पूरा पैसा वापस मिल गया।
ओह! अरे वाह! वापस मिल गया। चलिए, जान भी सलामत रही और पैसे भी वापस मिल गए।
बिल्कुल बिल्कुल। अभी परसों का ही एक केस आया था जवाहर नगर से, एक महिला, उनके पति का देहांत होने के बाद जो पेंशन वगैरह का आता है पैसा, वो ट्वेंटी नाइन लाख रुपीस था।
जी। हम्म। जी। हाँ, हाँ।
वैसे ही कोई ऐसे साइबर क्राइम में ऑनलाइन में पूरा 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 पैसा चला गया था अकाउंट से।
ट्रांसफ़र कर। ओहो!
उसमें भी हमने अभी क्रिमिनल्स को ढूंढ निकाला है और हाँ, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा पैसा अभी तक उनको वापस मिल चुका है।
अच्छा। वापस आ गया है। अच्छा।
तो आप जल, जितना जल्दी पुलिस को अप्रोच होगे उतना आपका पैसा वापस आने के चांसेस ज़्यादा है।
हम्म। ज़्यादा है। जी।
अगर डिले हो गया तो ये लोग मल्टीपल अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करते हैं और पैसा कभी-कभी नॉर्थ ईस्ट स्टेट में कहीं रिमोट प्लेसेस पे अकाउंट्स रहते हैं और वो अकाउंट में एक दिन जाता है, दूसरे दिन फिर विड्रॉ हो जाता है।
चले जाता है। जी, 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 जी। जी। हाँ।
तो मुसीबतें काफ़ी आती है।
जी, जी, जी।
कई बार इसमें बाहर के कंट्रीज़ के भी, नाइजीरिया वगैरह, रोमानिया, वहाँ के भी क्रिमिनल्स है आजकल जो साइबर फ्रॉड्स में है, वो बड़ा चैलेंज रहता है।
हम्म, हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ।
वो लोगों को फिर दिल्ली, बेंगलोर वहाँ से अप्रोच वो लोग ऑपरेट करते हैं, तो वहाँ पे टीम भेज के हम लोग वहाँ से पकड़ के ला के फिर यहाँ लेके आते हैं उनको।
जी, जी, जी। पकड़ना।
ये काफ़ी सारा इसमें हमारा भी समय, हमारा मैन पावर, इसमें काफ़ी हमें इन्वेस्ट करना पड़ता है एंड परसुएशन काफ़ी करना पड़ता है, उसके बाद ही हमें इसके नतीजे आते हैं।
जी। हम्म। जी, जी, जी। कुछ बिल्कुल, लेकिन फिर भी सर आप इतना बड़े-बड़े केसेस को आप इतना अ, मतलब उनको हैंडल करके और उनको सॉल्व कर अ, के उनके पैसे वापस दिला रहे हैं, ये तो बहुत बड़ी अ, मैं कहूँगी कि उपलब्धि है।
या नहीं, हमारे लिए चैलेंज रहता है या
जी, उपलब्धि है आपके लिए। अ, सर आपने अपने अ, अ, इस सर्विस के दौरान कई अ, पदों पर काम किया, कई अलग-अलग क्षेत्रों में काम किया, तो सबसे चुनौतीपूर्ण अ, कौन-सा कार्य रहा आपके लिए?
मैं शुरू में मणिपुर में था दो साल, वहाँ पे काफ़ी मेरे लिए चैलेंजिंग रहा, क्योंकि मैं जब था 97 टू 99 उस समय इंसर्जेंसी वहाँ पीक पे थी।
जी। हम्म। अच्छा।
मैं डेली वहाँ पे अटैक होते थे। इवन मेरा एक कलीग आईएएस ऑफिसर 94 बैच का, उसको ऑफिस में आके उसको शूट किया था।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह के ये ये थे, बट उस हम लोग काफ़ी प्रिकॉशंस लेके हमने वहाँ पे ड्रग्स के ख़िलाफ़ में हो या बाकी खिलाफ हमने जो एंटी सोशल से उनके खिलाफ कदम उठा के कंट्रोल करने में हम लोग कामयाब हुए थे।
ओहो हो! हम्म, हम्म। हम्म।
उसके बाद मैं यहाँ आंध्र प्रदेश आने के बाद 99 में
हम्म।
वेस्ट गोदावरी में एलुरु सब डिवीज़न, वो हेडक्वार्टर में मुझे एएसपी ग्रेड वन का पोस्ट दिया गया था।
हम्म। जी।
तो वहाँ पे काफ़ी काम करने का मौका मिला। जैसे वहाँ पे लोगों को मालूम हुआ कि ये बाहर के स्टेट से ऑफिसर आया हुआ है करके, एंड इवन कोई आ, किसी का इन्फ्लुएंस ना हो तो भी आ, अपने अगर इन्फॉर्मेशन दी तो उस इन्फॉर्मेशन पे एक्ट करता है करके एक लोगों को एक विश्वास हुआ लोगों के मन में।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। विश्वास, जी।
तो लोगों ने एनोनिमस लेटर भेजना शुरू किए थे।
अच्छा।
तो तकरीबन मेरे पास 700 लेटर आए थे उस समय।
ओह!
तो उस उसमें जो इम्पोर्टेंट है उस पर मैंने जब एक्ट करना शुरू किया तो 1989 टू 99 के बीच में 10 मर्डर केसेस थे जो डिटेक्ट नहीं हुए थे।
हाँ। हाँ।
वो मर्डर केसेस किसने खत लिखा मुझे अभी मालूम नहीं, बट वो खत ऐसा ही रहता था कि ये तीन लोगों ने या चार लोगों ने मर्डर किया है, उसमें से नंबर टू को पकड़ो, वो सही बता देगा आपको।
अच्छा। अच्छा। हम्म, हम्म।
और मैं जस्ट फॉलो करता गया और वो मर्डर केसेस जो थे वो डिटेक्ट होते गए।
अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा।
इस तरह से काफ़ी वहाँ पे बिल्कुल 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 या बिल्कुल।
तो मतलब आपने लोगों का विश्वास इतना जीत लिया कि वो आपका साथ देने लगे।
तो एलुरु का जो था वो मेरे लिए काफ़ी एक अच्छा टेन्योर रहा।
जी।
उसके बाद मैं आदिलाबाद में चार साल में था। आदिलाबाद में एडिशनल एसपी और एसपी, आदिलाबाद के लोगों का बहुत अच्छा योगदान रहा है नक्सलिज्म कंट्रोल करने में।
जी। अच्छा।
पुलिस आपके लिए पुलिस में कोसम करके हमारा प्रोग्राम था, उसको अमेरिका से में भी प्राइज़ मिले।
हाँ, हाँ। अच्छा।
इवन अपने जो राष्ट्रपति थे एपीजे अब्दुल कलाम, उन्होंने भी हमें बुला के उस प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी ली थी।
जी। अच्छा।
तो एक काफ़ी सारे काम करने का मौका वो आदिलाबाद के पोस्ट में मिला। अभी ये जो राचकोंडा है यहाँ पे भी काफ़ी सारा काम हमें डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में, क्षेत्र में हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं।
जी। <laughs> जी, जी। अ, क्षेत्र में, जी। जी।
अच्छा टीम है हमारा, टीम वर्क चल रहा है और लोगों का भी अच्छा कोऑपरेशन हमें मिलता
हाँ। जी। जी, जी। जब लीडर अच्छा होता है तो टीम अपने आप अच्छी हो जाती है सर, और सारा काम सॉल्व हो जाता है, सारा काम आसानी से हो जाता है। सर, आपको बहुत सारे पुरस्कार अ, से सम्मानित किया गया है, तो हम उनके बारे में भी जानना चाहेंगे।
है। पुरस्कार है काफ़ी गवर्नमेंट के तरफ से। दो हज़ार चार में president of India gallantry medal मिला था, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी।
Then 2011 में पुलिस मेडल पर मेरिटोरियस सर्विस मिला था गवर्नमेंट से।
जी।
Then 2016 में मुझे अपने होम मिनिस्टर यूनियन राजनाथ सिंह साहब के हाथ से कमेंडेशन डिस्क भी मिला था।
जी। हम्म, हम्म।
2017 में अमेरिका सरकार की तरफ से trafficking in person report hero, ये सबसे इम्पोर्टेंट अवार्ड मिला था।
हम्म, हम्म। अच्छा। जी।
आ, उस समय वर्ल्ड में आठ लोगों को उन्होंने सिलेक्ट किया था। उसके साथ पास और बहुत सारे अवार्ड्स है ट्रैफिकिंग के एरिया में, नक्सलिज्म के एरिया में। दो हज़ार सत्रह में कनाडा में Hundred influential leader in trafficking in world, उसमें भी नाम आया था।
जी।
2018 में जो ये हम अभी ब्रिक किन के जो बच्चों के लिए वर्क साइट स्कूल शुरू किया, उस प्रोजेक्ट को भी अमेरिका की जो अंतर्राष्ट्रीय पुलिस संगठन है उनके तरफ से civil and human right award प्रदान हुआ।
हाँ। हम्म हम्म। अच्छा।
काफ़ी सारे पुरस्कार मिले उसमें।
तो आप तो सर इतने सारे क्षेत्रों में आप काम कर रहे हैं तो वो तो जितना मिले वो कम है मैं कहूँगी, लेकिन जो भी मिला है सर उसके लिए बहुत बहुत बधाई आपको।
Thank you ma'am.
Sir एक और गंभीर समस्या हम देखते हैं ड्रग्स की, जो आजकल के युवाओं में हम अक्सर देख रहे हैं, जो स्कूल कॉलेज और आ, मतलब जितने यंगस्टर्स हैं आ, वो इस दिशा में बढ़ते जा रहे हैं, तो इसको कैसे आप लोग कंट्रोल कर रहे हैं, क्या क्या कुछ आपकी रणनीति है इसको आ, रोकने में?
हमारे अगर देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड में ड्रग्स ट्रैफिकिंग जो है ये नंबर वन ऑर्गेनाइज क्राइम है, उसके बाद फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग आता है।
जी। जी।
अभी अपन अपने कंट्री में देखेंगे तो देश में अभी काफ़ी काफ़ी हद तक जो ड्रग्स है उसमें खासकर अभी गांजा,
हम्म। हम्म। हम्म।
मैरिजोना मैरिजोना जिसे अपन कहते हैं, उसके काफ़ी यहाँ पे इश्यूज आ रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
हमारे कमिश्नरेट हो या हमारे स्टेट में हो, ये जो प्रॉब्लम आता है कि इसका कल्टीवेशन ज़्यादातर आंध्रा उड़ीसा बॉर्डर में होता है, वहाँ से यहाँ पे सप्लाई होता है या यहाँ से वो बाहर के स्टेट में लेके जाते हैं।
अच्छा।
और आजकल का जो युवा है खासकर वो थोड़ा हमें पीयर प्रेशर में आते हुए नज़र आ रहा है कि स्टूडेंट्स हॉस्टल में है, कॉलेज में है, वो मिलके एक दूसरे के लिए छोटे छोटे जैसे एक गांजा के पैकेट पैकेट्स है वगैरह, उस तरह के इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं।
नज़र आता है, जी। हम्म। हाँ। हाँ हाँ। जी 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 जी। हम्म हम्म।
तो हमारी इसमें भी अभी हम टू प्रोन स्ट्रैटेजी अपना रहे हैं।
अच्छा।
इस एक तो पहली स्ट्रैटेजी कि जो ये ड्रग्स ट्रैफिकर है, जो ड्रग्स का स्मगलिंग कर रहे हैं, उनके खिलाफ हम कड़े कदम उठा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
उनके खिलाफ इवन पीडी एक्ट में भी हम लोग केसेस बुक करके एक साल तक उनको जेल में रख के फिर उनके खिलाफ हमने जो केसेस दर्ज किए उसके फास्ट ट्रैक कोर्ट में ट्रायल की हमारी कोशिश है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
दूसरी जो है, जो ड्रग एडिक्ट हो रहे बच्चे, उनको बाहर निकालने के लिए हमने एक नया सवेरा नाम का एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है।
हम्म। हम्म। जी।
हर मंगल के दिन मेरे कैंप ऑफिस एल बी नगर में एक स्वयंसेवी संस्था अमृता फाउंडेशन, उनके मदद से हम लोग काउंसलिंग करते हैं डी एडिक्शन के बारे में।
हाँ। हम्म हम्म। अच्छा। जी।
एक हमने मरोलोकम करके एक पंद्रह मिनट की तेलुगु में शॉर्ट फिल्म भी बनाई है ड्रग्स के बारे में।
हम्म। अच्छा। जी।
वो भी हम स्कूल्स में, कॉलेजेस में, हमारे पास में ऑडियो विजुअल वैन है, वो वैन भी लेके जाते हैं।
दिखाते हैं। हम्म हम्म।
हमारे पास में कल्चरल ट्रूप है, हाँ, वो लोग भी जाके वहाँ पे प्रोग्राम्स करते हैं कम्युनिटी में।
अच्छा।
हाल ही में हमने जो हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है उनके साथ भी बड़ा प्रोग्राम किया।
जी।
वो लोग भी अपने गांव में जाके हमारा गांव ड्रग से मुक्त होगा, नशा मुक्त गांव, नशा मुक्त म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, नशा मुक्त हमारा कमिश्नरेट, ये हमारा टारगेट है।
हुँ। जी। अच्छा। जी, जी। ओके।
उसके लिए अभी हम काम कर रहे हैं, सबके साथ मिलके हम लोग इसके बारे में काम कर रहे हैं।
काम कर जी। जी, जी। तो इस ब- अ, क्षेत्र में भी आप लोग काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, जैसा कि आपने कहा ऑडियो विजुअल वैन्स भी आप लोग लेकर जाते हैं और बच्चों को सारी जानकारी देते हैं कि भाई ये कितना गलत है आपके लिए। सर अ, अब मैं आपके अ, कुछ पर्सनल लाइफ के बारे में जानना चाहूँगी कि इतना सब कुछ करते हुए आप अ, फैमिली को कैसे टाइम देते हैं, अपने बेटियों को कैसे आप अ, टाइम देते हैं, या क्या अ, आपकी अ, जो ये टाइम मैनेजमेंट वाला चीज़ है, क्योंकि ये 24 घंटे हमारे पास भी हैं, हम सभी के पास सिर्फ 24 घंटे हैं और इनमें भी आप इतना सारा काम करते हुए अ, आप अपने घर को भी एक सफल पिता के रूप में आप हैं, अ, तो कैसे आप ये कर लेते हैं?
काफ़ी मल्टीटास्किंग तो काफ़ी करना ही पड़ता है, तो और साइमल्टेनियसली बहुत सारी चीज़ें को प्लान करनी पड़ती है।
जी।
ये करते समय जो पर्सनल टाइम है, खासकर संडे का दिन मिल जाता है या फिर सुबह कुछ समय मिलेगा या शाम को कुछ समय मिलेगा, वो बच्चों के साथ, फैमिली के साथ जनरली स्पेयर करते हैं।
जी। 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 जी।
और अभी बच्चों को भी आदत हुई है कि उनकी जॉब कैसा, जॉब का नेचर कैसा है चल और क्या-क्या चैलेंजेस वगैरह उनको भी मालूम है।
जी, जी। जी, जी।
तो काफ़ी सेल्फ हुए बच्चे भी कि उन हमारे ऊपर निर्भर नहीं है ज़्यादा।
अच्छा। नहीं है, ओके।
एक वो एक अच्छी चीज़ हमने नोटिस की है।
जी। आत्मनिर्भर उन्हें बचपन से आपने <laughs> जी, जी।
यस, बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> दूसरी जो बात है कि मेरे कुछ और पैशंस भी जो है उसके लिए भी मैं टाइम निकालता हूँ, जैसे सिविल सर्विसेज को या बाकी कोचिंग का है, कल्चरल एक्टिविटीज़ में भी यहाँ पे हैदराबाद में, जैसे मैं महाराष्ट्र से हूँ तो महाराष्ट्र से में थिएटर बहुत पॉपुलर है, तो कभी-कभी यहाँ पे भी ये होता रहता है।
हुँ। जी। हुँ। जी। अच्छा।
हाँ, रविंद्र भारती में हो या बाकी, या फिर कोई कल्चरल प्रोग्राम्स यहाँ पे ऑर्गेनाइज होते हैं तो उसमें भी हम लोगों का, हम लोग अटेंड करते हैं।
जी, जी, जी। हुँ।
थोड़ा सा स्ट्रेस मैनेजमेंट के लिए हमें वो काम आता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
जैसे अभी और एक चीज़ हमने की है, थोड़ा सा हमारे लोगों में भी, पुलिस में भी थोड़ी सी रीडिंग हैबिट बढ़ाने के लिए हमने हर, हर एक पुलिस स्टेशन में भी लाइब्रेरी शुरू की है।
डेवलप। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है।
या पूरे, हाँ, राचकोंडा के हर एक पुलिस स्टेशन में आप एक हैंगिंग देखो, देखोगे कि जिसमें इंग्लिश में, तेलुगु में अच्छे अच्छे बुक्स वहाँ पे रखे हुए।
जी। जी।
खासकर लोग भी कभी-कभी पुलिस स्टेशन जाते हैं, उनको वेट करना पड़ता है, तो वो लोग भी किताबें पढ़ सकते हैं।
हाँ, बुक्स पढ़ सकते हैं। जी।
तो रीडिंग का भी मुझे थोड़ा शौक है, तो जब भी समय मिलता है तो मैं उसमें ज़्यादा व्यतीत करता हूँ।
जी। जी। अच्छा।
या
सर, आईपीएस ट्रेनिंग आपने अ, की थी, तो उस दौरान कोई यादगार घटना आपकी रही हो?
या आईपीएस ट्रेनिंग यही की थी हमने हैदराबाद में।
जी, नेशनल पुलिस अकेडमी जी।
हाँ, नेशनल पुलिस एकेडमी में नाइन्टी सिक्स के एंड में हम लोग आए थे।
अच्छा।
नाइन्टी सेवन में वो ट्रेनिंग यहाँ पे हुई थी। उस समय मुझे यादगार तो बहुत सारी चीज़ें, एक याद है कि मुझे रॉक क्लाइंबिंग में काफ़ी इंटरेस्ट था।
इंटरेस्ट जी।
एंड जब हम क्लाइंबिंग कर रहे थे तो जो वहाँ पे जॉइंट डायरेक्टर थे तो उन्होंने कहा था कि अरे मेरा सरनेम भागवत है, अरे भागवत भाग मत।
हाँ, हाँ। <laughs> अच्छा जी, तो आप काफ़ी तेज़ी से <laughs> अच्छा, अच्छा चढ़ रहे थे तो अ, मतलब रॉक क्लाइंबिंग वगैरह अ, भी आपका शौक रहा है।
<laughs> तो, या या हाँ। यस यस हाँ हाँ मैं हमें हमारे ऊपर भरोसा नहीं था कि हम कर पाएंगे कि नहीं, बट वहाँ करने का मौका मिला।
जी। हाँ, हाँ। जी, जी, जी। मौका मिला।
ट्रेनिंग काफ़ी अच्छा रहा नेशनल पुलिस एकेडमी में, जिसके कारण आज हम यहाँ पे हैं।
जी, जी। हाँ जी, जी, जी सर।
<laughs>
तो काफ़ी अ अ, सारी हमने बातें की सर। एक अ, अंतिम अ, मैं ये चाहूँगी सर कि हमारे जो अ, दर्शक हैं और जो आज के युवा हैं, हमारे देश के जो युवा हैं, जो आने वाली पीढ़ी है, उनके लिए एक संदेश आप दें।
खासकर युवाओं के लिए मैं बताना चाहूँगा कि अम, अ, अपने आप पे भरोसा रखो, बिलीव इन योरसेल्फ, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
स्वामी विवेकानंद हमेशा कहते थे कि give me few men and women who are true and committed, I will change the world.
hmm. ji. हाँ, बिल्कुल।
तो ये कमिटमेंट टू the cause बहुत बहुत ज़रूरी है।
हुँ।
दूसरी बात यह है कि आप शॉर्टकट जो है will cut short your life, बिल्कुल।
बिल्कुल, जी।
तो और लगान से काम करो, मेहनत से काम करो, अपने आप पे भरोसा रखो, ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है।
हुँ। भरोसा रखो।
और जहाँ पे अपने जो मूल्य है, जो वैल्यूज़ है, उसके खिलाफ अगर कुछ हो रहा है तो आप वहाँ से बाहर निकलो, या उसके खिलाफ आप आवाज़ उठाइए।
जी। हुँ। जी, जी, जी। हुँ।
ये भी एक इम्पोर्टेंट नैतिक मूल्य जो है हमारे, उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए, वो बहुत ज़रूरी है।
नैतिक मूल्य जो है हमारे जी, जी। हुँ।
अदरवाइज़ अब अब कोई तकलीफ होगी, या मानसिक तौर पे भी होगी, शारीरिक तौर पे होगी।
बिल्कुल। जी।
दूसरी एक बात बताना चाहता हूँ कि अब अब ए पी जे अब्दुल कलाम हमेशा कहते थे कि सपने देखो, कि पैसे नहीं लगते सपने देखने में, तो ड्रीम हाई।
जी। जी, जी, जी। हाँ।
एक ग्रांट कार्डोन करके उन्होंने किताब लिखा है, रूल ऑफ टेन एक्स।
अच्छा।
तो उनका कहना है कि आप जो है वो दस गुना दस गुना ज़्यादा ऊंचा सपना आप हमेशा सामने रखो, आपका जो एम होगा, आपका जो लक्ष्य होगा वो दस गुना बड़ा रखो, और उसके लिए जो मेहनत है, उसके लिए जो एफर्ट्स है वो भी दस गुना करो, तो आपका जो ड्रीम है वो पक्का अचीव होगा।
हुँ, हुँ। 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 जी, जी। हुँ, हुँ। बिल्कुल। जी।
Success ultimately success want its price in advance and that price is hard work.
Ji.
There is no alternative to hard work.
Ji, ji.
तो सर, आपने इतना समय निकाला, हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में आए और इतनी सारी बातें की, इतनी सारी जानकारी दी हमें, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद मैडम, अच्छा लगा आज आपसे बात करके, धन्यवाद।
जी, जी धन्यवाद। जैसा कि हम देखते हैं, होनहार बिरवन के होत चीकने पात, मतलब जो आगे चलकर कुछ बड़ा करना चाहता है वो उसके पैर पालने में ही पता चल जाते हैं कि वो कितना आगे जाने वाला है। जिस तरह से मैं अक्सर कहती हूँ कि कुछ लोग इतिहास पढ़ते हैं, कुछ लोग इतिहास लिखते हैं और कुछ लोग इतिहास बनाते हैं। जी हाँ, आज के जो हमारे गेस्ट थे ये उन्हीं में से थे, ये इतिहास रचने वाले थे और इन्होंने कई सारे ऐसे मील का पत्थर अपने जीवन में इन्होंने साबित किया और साथ-साथ एक सीख भी दी कि हमें अपने लक्ष्य को कैसे प्राप्त करना है। तो आज के इस एपिसोड में मैं आपसे लेती हूँ विदा, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए अलविदा हैदराबाद।